आदर्ने अभिभवगण, आदर्ने अध्यपगण, पिरिया चातु चाताओ, कुछ दिन पहले हमारे देश के एसोसी पुधानमन की सिरी नरिंद मोधी जी ने बर्तमान प्रस्वतियों को देखते हुए एक आपात उचिस्तर की बैठक अपने सानेद्य में बुलाई थी और उचिस्तरी बैठक में जिसमें तमाम हमारे कबिनेट के सायोगी, सहित, सभी आधिकारी वर्ग, शिक्षा बिभाग और बिभिन, जिसाओं से जुड़े सभी लोग उपस्तित थे और मैं आवारी हूँ अपने प्रधर्मंति जी का जो लगातार और लगातार हमारे विद्यार्थियों की चिंता करते हैं, हमको अपना मार्ग दर्शन लगातार देते हैं, उन्हीं के निर्देश पर एक बहुती उच्छ स्तरी बैठक आज हमारे देश से तो शे रख्षा मंति शीरिराजनाद सीन जी की अध्यक्षता में हुई और जिसमें मेरे साथ केंदर के दो सयोगी कैबरिन मंति इसमें ती रानी ची और शीर प्रकार जावट जी कर्जी सहित मेरे सायोगी मंत्री संजे दोत्री जी भी थे और देश के कई राजों के मुख्य मंत्री, कई राजों के मुख्य मंत्री और सभी राजों के शिक्षा मंत्री गंड और दुनिया के सबस्य बड़ी शिक्षा प्र देश के आज एक जुट थे अभी चात्रों के सुरक्षा और भवश्य को लेकर मुझे सबसे पहले तो इन सब का धन्यवाद देना है जो सारे शिक्षा विवस्था के लिए चात्रों की सुरक्षा और आज चात्रों के भवश्य की चिंता के दिश्चे केंद्र के साथ एक सार्थक चल चा आज रही है बहुत सार्थक चल चा रही है बहुत महत्वपून सुजाव सभी राज्यों से आई हैं और पिछले वरसे भी राज्यों ने आज एक जुट हो करके इस कोरोना काल की महा संकट में बहुत अच्छे तरीकी से परदर्शन किया था और आज भी मेरे पिरे अच्छात्रों आप जानते हैं पूरी दुनिया इस कोरोना के महा संकट से जूज रही और हम आच्छोते नहीं है यह चुनोती हमारे सामने है और मैं इस बात का भी गवर्व महसूस होता है कि हमारे अध्यापगणने फ्रंट लेंड पर आकर के जिस तरीके से पूरी वर्ष में मेरे चात्रों को ऐसा महसूस नहीं होने दिया अवसाद में नहीं जाने दिया ओन लेंड एजूकेशन यथा संभव वहां तक पहुंचे हैं जो थोड़ा बहुत कमी है उसको भी धूर कर रहे हैं शायद ये दुनिया का पहला ऐसा उदारन होगा जब 25-30 करोड चात्रों को ओन लेंड पर और घरों को ही स्कूल में तबदील कर दिया गया होगा अभिभाव को मैं आपका अभिणन करता हूँ आपने और अध्यापक्तों ने मिल करके चात्रों को इस ऐसे वक्त पर बहुत समालने की कोशिश की है और चात्रों ने भी जो साहस दिखाया है उत्साह दिखाया है इसके लिए मैं उनका अभिणनन करना चाहता हूँ मेरे पिरेचात्र शात्राओं जो आज बैठा कुई है उसमें कुछ राज्यों ने कुछ समय मांगा है और सुझाव देने के लिए और उनको कहा गया है कि 25 मही तक वो अपने सुझाव दे देंगे ताकि जल्दी से जल्दी हम इस अनिशित्ता को दूर कर सकेंगे मैं मुझे याद आता है कि जब हमने आपकी सेवेसे बोड की इंटर की परिक्षावं को इस्थखित किया था तो हमने आपसे कहा था कि हम एक जून तक इन प्रस्तित्यों का अंकलन करेंगे जो भी प्रस्तित्या होंगी वो आपकी सुरक्षा और आपका भविश्या मारे सामन करेंगे जो भी प्रस्तित्या होंगी हमने यह भी कहा था कि जब भी हम इस बाद की गोष्णा करेंगे तो कम से कम 15 दिन हम आपको देंगे ताकि आपकी मन में अचानक नहों कि कप दिश्यों के गोष्णा हो और कफिर जो है आप समलें तो मैं यह समझता हूं कि यह 25 मही तक सबी राजयों के जो जो राजया कुछ ही राजये हैं जिन्होंने इका है कि हम उनको थोड़ा सा और भी मौका दीजे हलांकि उनका भी सकारत्मक रूप था लेकिन और क्या क्या सुझा हो सकती है उनके लिए वो 25 मही तक उन राजयों के सुझा भी आ जाएंगे और मैंने कह का है अपने अभीभावकों से भी का है आप से भी का है अध्यापक कर्णों से भी का है कि यदि आपके भी कोई सुझा होंगे तो मेरे ट्वीटर पर आप अपने सीदे सीदे सुझा भी सकते हैं मुझे भरोसा है कि जो हमने आपको कहा है कि एक जून एक जून से पहले और आप 25 माई के बाद हमारी कोशिश होगी कि हम आपको अवगत करा सकें मैं आपको विश्वास दिलना चाहता हूं प्रधान मंती जी के नर्देश में आपकी सुरक्षा हमारे लिए पहली है और आपके जीवन और आपका भवश्या भी हमारे लिए उतनी महत्वपूर्ण है और इसलिए इन सब को ही ध्यान में रखकर के जो जो भी प्रस्तिया भ्राष्य के लिए भर भनेंग जाने है झाली हमारे कि पर उच्छे हैं और सबसे बड़ा लोग पंतिक देश हैं जिसने अपने बच्चों का एक वर्ष खराब नहीं जाने दिया था और सवादी दुनियानी बात को देखा है हमने आपके सुरक्षा हमारे ले हर हालत में आपके सुरक्षा हमारे पहली प्राथम इकता है और इसलिए फिर मैं बर्वसा दिलाना चाहता हूँ कि आप बिल्कुल निशिंत रहिए और जो भी नड़ने होगा वो आपके हित्मे होगा आपके जिवन के सुरक्षा की द्रिश्टी से होगा और आपके भवश्य में आपके भवश्य को ले करके होगा मैं एक बार फिर सभी अभी भावकों का आध्यापगर्ण का चात्र चात्र रहूँ आपका भी अभिनन्दन करना चाहता हूँ और आज मैं विशेश करके आप ये देश की रक्षा मंति जी जो केंद्र में कई बार विवेन मंत्रालों कर जिनोंने जीमेदारी संभाली है और जो उत्तर प्रदेश में याद आता है क्योंकि मैं उत्तर प्रदेश में भी मंति रहा हूँ वो ऐसे एतियासी खिक्षा मंति भी रहे मुख्य मंति तो थे ही आज उनके सानितिया में पूरे देश का शिक्षा तंत्र ने पूरा बहुत देर तक विचार भी मर्शिक किया है बहुत सा थक, बहुत ही सा थक, पूरा देश के सिक्षा सवी राजे एक जूट है मुझे इस बाग को ले करके प्रसन्यता होती है और मैं सभी राजियों को धन्याबाद भी देना चाहता हूँ और मेरे जो सहयोगी मंती आदर्णिया जावेट कर जी और आदर्णिया इसमित रानी जी को भी में किल्दे की गहराजियों से धन्याबाद देना चाहता हूँ मैं एक बार आपको शुक्रमने देता हूँ, बहुत बहुत धनिवाई